Welcome to YouTube channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं designer baby frock for two to three year baby girl, जिसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने one and half metre plain fabric लिया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया हुआ है। अब यहाँ पे हम टॉप की कटिंग करेंगे। तो फोल्ड एरिया से शोल्डर हम लेंगे फाइव इंचेस और यहाँ से आर्म होल हमें लेना है फाइव इंचेस। दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए हमें लाइन ड्रॉ करनी है इस तरीके से। अब यहाँ पे चेस्ट का पार्ट हम लेंगे सेवन एंड हाफ इंचेस और हल्का सा राउंड शेप देते हुए आर्म होल ड्रॉ करना है इस तरीके से। अब नेक की ब्रॉडनेस हम यहाँ पे लेंगे टू एंड हाफ इंचेस और लेंथ हमें लेनी है टू इंचेस और वन इंच फ्रंट और बैक के लिए राउंड शेप देते हुए नेक ड्रॉ करना है यहाँ पे दोनों पार्ट्स के लिए। अब हमें इसे कट कर लेना है और यहाँ से लाइन को एक्सटेंड करना है हमारे लेंथ तक इस तरीके से। टॉप की लेंथ हमने ली है नाइन टेन इंचेस। अब हमें इसे कट कर लेना है वन बाय वन फ्रंट और बैक को। तो देखिए हमने इसे कट कर लिया है और हमें दो पीसेस मिल गए हैं फ्रंट और बैक के लिए टॉप के इस तरह से। अब ये हमारा फ्रंट साइड है, यहाँ पे हमें पैटर्न करनी है। तो लेफ्ट साइड में हमें ऊपर से इलेवन इंचेस डाउन पे एक मार्क करना है इस तरीके से, और राइट साइड में भी हमें मार्किंग करनी है। तो यहाँ से ऊपर से एट इंचेस डाउन पे हम मार्क करेंगे और दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए इस तरीके का हल्का सा क्रॉस में हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो इस तरीके का शेप हमने ड्रॉ कर लिया है और हमें इसे कट कर लेना है। तो देखिए हमने इसे कट कर लिया है और इसे ओपन करेंगे और यहाँ पे बैक पार्ट को हमें सीधा रखना है और इसके ऊपर फ्रंट साइड को हम उल्टा रखेंगे। दोनों शोल्डर हमें अटैच करने हैं। ये देखिए हमने दोनों शोल्डर अटैच कर लिए हैं। अब ये हमारा फ्रंट का पार्ट है और ये हमारा बैक साइड है। तो बैक पार्ट को हमें अच्छे से सेंटर से फोल्ड करना है और यहाँ पे फोर इंचेस डाउन तक हमें कट लगाना है हुक्स के लिए, बैक साइड के लिए। तो इस तरीके से फोर इंचेस डाउन तक हम कट लगाएंगे सेंटर पे और वापस हमें इसे ओपन कर लेना है इस तरह से।
और यहाँ पे हमने स्ट्रिप्स कट की है जिससे आर्म होल पे हमें उल्टा रखना है और हमें सिलाई करनी है फ्रंट और बैक पे। और नेक पार्ट पे भी स्ट्रिप्स को उल्टा रखेंगे और हमें सिलाई करनी है। और इसी तरीके से दोनों आर्म होल को हमें रेडी करना है और नेक पार्ट को भी हम रेडी करेंगे रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए। ये देखिए हमने इस तरीके से आर्म होल्स और नेक पार्ट को हमने रेडी कर लिया है और बैक साइड को भी हमें रेडी करना है। तो स्ट्रिप्स को यहाँ पे उल्टा रखेंगे और हमें सिलाई करनी है और वापस रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेना है। तो ये देखिए हमने बैक साइड को भी हमने रेडी कर लिया है इस तरीके से। और यहाँ पे ये हमारा फ्रंट का पार्ट है, यहाँ पे हमें रफल बना के अटैच करनी है और इसे हमें डेकोरेट करना है। तो इस तरीके से five and half inches length की यहाँ पे हमने स्ट्रिप्स कट की है इस तरीके से, जिससे यहाँ पे रफल बना के हमें अटैच करना है। तो अपर बॉर्डर पे हम बड़े नंबर की सिलाई करेंगे और यहाँ पे एक धागे को अलग करके एक हल्के हाथ से खींचना है और पूरी ब्रॉडनेस में गैदरिंग करेंगे और रफल यहाँ पे हमें रेडी करनी है। तो ये देखिए हमने रफल यहाँ पे रेडी कर ली है और फ्रंट साइड पे हमें इसे इस तरीके से अटैच करना है। तो इसके ऊपर हम उल्टा रखेंगे और ऊपर से हमें सिलाई करनी है। तो ये देखिए हमने रफल को यहाँ पे अटैच कर लिया है और यहाँ पे एक और रफल बना के हम अटैच करेंगे। तो थ्री इंचेस लेंथ की और थर्टी थ्री इंचेस ब्रॉडनेस की यहाँ पे हमने स्ट्रिप्स ली है, जिससे दोनों बॉर्डर को रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई करना है और सेंटर पे हम गैदरिंग के लिए बड़े नंबर की सिलाई करेंगे। तो देखिए हमने दोनों बॉर्डर को फोल्ड कर लिया है और सेंटर पे हमने बड़े नंबर की सिलाई की है। यहाँ पे हमें गैदरिंग करते हुए यहाँ पे रफल रेडी करनी है पूरी स्ट्रिप्स में इस तरीके से। तो देखिए हमने रफल रेडी कर ली है और इसे टॉप और बॉटम की जो जॉइनिंग है इसके ऊपर हमें सीधा रखना है और ऊपर से सिलाई करनी है। ये देखिए हमने रफल अटैच कर ली है, फ्रंट साइड को डेकोरेट कर लिया है। अब यहाँ पे ये हमारा टॉप के फ्रंट और बैक हमने रेडी कर लिए हैं इस तरीके से। अब दोनों को रॉन्ग साइड पे टर्न करना है इसकी फिटिंग के लिए। तो यहाँ पे हमने मार्किंग कर ली है, फ्रंट साइड को बैक साइड पे मार्किंग कर ली है और यहाँ से हमें बॉर्डर को फोल्ड कर लेना है, जो हमारा एक्स्ट्रा बॉर्डर है। ये देखिए हमने बॉर्डर को फोल्ड कर लिया है रॉन्ग साइड पे। अब दोनों को रॉन्ग साइड पे टर्न करना है इसकी फिटिंग के लिए फ्रंट और बैक को। तो यहाँ पे अच्छे से मिलाएंगे फ्रंट और बैक को और वन इंच की डिफरेंस पे हम सिलाई करेंगे और इस टॉप को हमें फिटिंग कर लेना है इस तरीके से।
और इस बॉर्डर को रॉन्ग साइड पर डबल फोल्ड करते हुए पूरा राउंड हमें सिलाई करना है। और यहाँ पे भी हम सिलाई करेंगे। तो ये देखिए हमने फ्रॉक को फिटिंग कर लिया है, बॉर्डर को भी हमने फोल्ड कर लिया है और इसी के साथ ये डिज़ाइनर बेबी टॉप हमारा रेडी है। दोस्तों अगर आपको ये हमारा डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और उस बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हम आने वाले सभी वीडियोज़ की इंफॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.